मित्रों नमस्कार, मेरा नाम है rajendra Singh और आप देख रहे हैं View Point with rajendra। कला श्रृंखला के अंतर्गत प्रस्तुत है चित्र संयोजन के सिद्धांत। मित्रों, परीक्षा नज़दीक है, इसलिए इस टॉपिक को भी हम संक्षिप्त नोट्स के रूप में दे रहे हैं जो आपकी रिवीजन में हेल्प करेगा। मित्रों, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक करने के साथ ही अपने विचारों को कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो फिर आइए जानते हैं चित्र संयोजन के सिद्धांत के बारे में। एक चित्रकार चित्र को बनाते समय कला के मूल तत्वों जैसे कि रेखा, रूप, वर्ण, तान, पोत और अंतराल आदि को ध्यान में रखते हुए चित्र को संयोजित करता है। इसी प्रक्रिया को संयोजन के सिद्धांत कहते हैं। चित्र संयोजन के सात सिद्धांत माने गए हैं। पहला सहयोग या एकता, जिसे हम unity भी कहते हैं, और दूसरा सामंजस्य या संगति, जिसे hormony भी कहते हैं। तीसरा संतुलन या क्षमता, जिसे balance कहते हैं। चौथा प्रभाविता यानी कि dominance of emphasis, और पांचवा है लय या प्रवाह यानी rythm. छठा अनुपात या प्रमाण, इसे proportion भी बोलते हैं, और सातवां है विरोध यानी कि contrast. तो आइए सबसे पहले जानते हैं सहयोग यानी एकता, unity को। सहयोग का अर्थ है कला के मूल तत्वों के मध्य एकता स्थापित करना, जिससे चित्र संयोजन महत्वपूर्ण बन सके। एकता की दृष्टि से देखें तो चित्र में किसी एक आकर्षण केंद्र का होना आवश्यक है। यदि एक से अधिक आकर्षण केंद्र होंगे तो चित्र में बिखराव आ जाएगा। सहयोग कलाकृति के सभी तत्वों में एकता, समानता और एक सूत्रता उत्पन्न करता है। दूसरा है सामंजस्य या संगति, जिसे कि hormony कहते हैं। जब चित्र के सभी अंग कलाकृति के अनुरूप मिलते-जुलते प्रतीत हों तो सामंजस्य का अनुभव होता है। कलाकार किसी एक मुख्य विषय या भाव को लेकर रचना प्रारंभ करता है, तत्पश्चात उसके अनुरूप कलागत तत्वों का चयन कर चित्र के सभी अंगों को कलाकृति के अनुरूप मिलते-जुलते बनाता है तो सामंजस्य का अनुभव होता है। संतुलन। संतुलन कला सृजन का वह सिद्धांत है जिसके अनुसार chitrakala के समस्त तत्वों को इस प्रकार व्यवस्थित किया जाता है जिससे उनका भार समस्त तल पर समुचित रूप से व्यवस्थित रहे और कलाकृति देखने में सुंदर व आकर्षक लगे।
प्रभाविता। किसी भी कलाकृति के सृजन में प्रभाविता प्रमुख रूप से अनिवार्य सिद्धांत है। किसी भी चित्र की भाव अभिव्यक्ति में मुख्य आकृति या वस्तु को सबसे अधिक महत्व दिया जाता है, जहां दर्शक की सर्वप्रथम दृष्टि पड़ती है और वहीं से आगे की ओर अन्य गौण वस्तुओं पर जाती है। अतः मुख्य आकृति अथवा वस्तु को अधिक महत्व देकर चित्रित करना प्रभाविता कहलाता है। लय या प्रवाह। लय का अर्थ है समान अथवा सामंजस्य पूर्ण अवयवों की पुनरावृत्ति से उत्पन्न निरंतरता। जब तक चित्र भूमि पर कुछ अंकित नहीं करते वह अच्छत यानी शांत रहती है। जैसे ही चित्रभूमि पर बिंदु या रेखा का निर्माण करते हैं तो चित्रभूमि पर गतिशीलता पैदा हो जाती है। यदि किसी रेखा अथवा आकृति को घुमाव देते हुए आगे बढ़ाया जाए तो प्रवाह या गति का अनुभव होता है। अनुपात या प्रमाण। chitrakala में अनुपात का आशय आकृतियों की लंबाई और चौड़ाई के परस्पर आनुपातिक संबंध को अनुपात का सिद्धांत कहते हैं। चित्र में प्रयुक्त आकृति को कितना बड़ा या छोटा बनाया जाए और इसे चित्रतल पर किस स्थान पर अंकित किया जाए, इसका समुचित ज्ञान अनुपात के अंतर्गत करते हैं। विरोध। चित्र में एक रास्ता को भंग करने के लिए विरोध दिखाना आवश्यक होता है। विरोधी तत्व के प्रयोग से कलाकृति में तेज, शक्ति, गति, आकर्षण तथा सौंदर्य उत्पन्न होते हैं। अतः चित्र में अन्य कला तत्वों के होते हुए विरोधी तत्व को अनिवार्य रूप से होना चाहिए। विरोध केवल चित्र को आकर्षक, प्रभावशाली और चमकीला बनाने के लिए प्रयुक्त किया जाता है। मित्रों, अब आइए चित्र संयोजन के सिद्धांत पर आधारित पंद्रह प्रश्नों का एक टेस्ट पेपर हल करते हैं। करना इस तरह से है कि प्रश्नों को हल करने से पहले आप कॉपी पर पंद्रह अंकों को क्रमशः लिख लें, फिर हम प्रत्येक प्रश्न को व उनके विकल्पों को पढ़ेंगे और आप सभी विकल्प को यानी ए बी सी डी में से जो आपको सही लगे उसे प्रश्न के सामने लिखते जाइएगा और फिर पूरे प्रश्नों को पढ़ने के बाद इन पंद्रह प्रश्नों के उत्तर सहित व्याख्या बताएंगे। तब आप अपने उत्तरों को चेक करिएगा और फिर देखिएगा आप कितना कर पा रहे हैं। तो फिर आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न, कलागत तत्वों रेखा, रूप तथा रंग आदि के अंकन को कहते हैं। ए संयोजन, बी प्रभाविता, सी लय, डी उपयुक्त सभी।
अगला प्रश्न है, एचिंग क्या है? ए वॉश तकनीक, बी ग्राफिक तकनीक, सी ए और बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। अगला प्रश्न है, किस सिद्धांत के माध्यम से चित्र विरोधी तत्वों को व्यवस्थित किया जाता है? ए सामंजस्य, बी संतुलन, सी सहयोग, डी प्रभाविता। अगला प्रश्न है, सामंजस्यपूर्ण अवयवों की पुनरावृत्ति से उत्पन्न निरंतरता को क्या कहते हैं? ए लय, बी प्रभाविता, सी परिप्रेक्ष्य, डी इनमें से कोई नहीं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसके माध्यम से द्विआयामी धरातल पर वस्तुओं का त्रिआयामी प्रभाव दर्शाया जाता है? ए प्रभाविता, बी परिप्रेक्ष्य, सी लय, डी सहयोग। अब अगला प्रश्न है, परिप्रेक्ष्य के कितने भेद हैं? ए दो, बी तीन, सी पाँच, डी छः। अगला प्रश्न है, रेखीय परिप्रेक्ष्य के कितने अंग हैं? ए पाँच, बी छः, सी सात और डी नौ। अगला प्रश्न है, क्षैतिज रेखा किसे कहते हैं? ए बिंदु को बिंदु से मिलाने वाली रेखा, बी स्थिर बिंदु को, सी स्थिर बिंदु के ठीक सामने जिस पड़ी रेखा की कल्पना की जाती है, और डी इनमें से कोई नहीं। अगला प्रश्न है, सहयोग का मुख्य उद्देश्य है ए आकर्षण बिखराव को रोकना, बी बिखराव को फैलाना, सी आकर्षण को कम करना, डी उपर्युक्त सभी। अगला प्रश्न है, chitrakala सिद्धांत में सर्वाधिक महत्वपूर्ण सिद्धांत है ए संतुलन, बी लय, सी सहयोग, डी इनमें से कोई नहीं। अगला प्रश्न है, चित्र में प्रभाविता के उद्देश्य हैं ए एक रास्ता समाप्त करना, बी विषय अभिव्यक्ति हेतु आकृतियों को सहायता प्रदान करना, सी सामंजस्य का भाव उत्पन्न करना और डी उपर्युक्त सभी। अगला प्रश्न है, प्रभाविता के लिए कौन से तत्व प्रमुख रूप से उत्तरदायी हैं? ए विषय वस्तु की अनुरूपता, बी साधारणीकरण, सी ए तथा बी दोनों और डी इनमें से कोई नहीं।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका महत्व परिप्रेक्ष्य सिद्धांत में है? ए प्रकाश तथा रंग, बी दूरी तथा नैकट्य, सी विलीयमान बिंदु तथा क्षैतिज रेखा और डी इनमें से सभी। अगला प्रश्न है, संयोजन में किसे शामिल किया जाता है? ए रेखा, बी रंग, सी आकृति, डी उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न है, चित्र संयोजन के कितने सिद्धांत माने जाते हैं? ए तीन, बी चार, सी छः और डी नौ। अब आइए प्रश्नों के उत्तर को मिलाते हैं और उनकी व्याख्या करते हैं। तो प्रश्न संख्या वन का सही उत्तर है ए। कलागत तत्वों, रेखा, रूप तथा रंग आदि का कलात्मक अंकन संयोजन कहलाता है। प्रश्न संख्या दो का सही उत्तर है बी। ग्राफिक्स विधि एचिंग से संबंधित है। एचिंग यानी नक्काशी उत्कीर्ण की कला है। यह धातु यानी जस्ते की चादर पर एसिड के साथ उत्कीर्ण की जाती है। प्रश्न संख्या तीन का सही उत्तर है बी। संतुलित सिद्धांत के माध्यम से चित्र विरोधी तत्वों को व्यवस्थित किया जाता है। संतुलन के द्वारा चित्र में रेखा, रूप, रंग आदि सभी को व्यवस्थित किया जाता है ताकि चित्र असंतुलित न हो जाए। चौथे प्रश्न का सही उत्तर है ए। सामंजस्यपूर्ण अवयवों की पुनरावृत्ति से उत्पन्न निरंतरता को लय कहते हैं। chitrakala में लय का विशेष महत्व है। पांचवें प्रश्न का सही उत्तर है बी। परिप्रेक्ष्य के माध्यम से द्विआयामी धरातल पर वस्तुओं का त्रिआयामी प्रभाव दर्शाया जाता है। इसके तहत निकटता व दूरी के आधार पर नज़दीक की वस्तुओं वस्त, नज़दीक की वस्तुएं आकार में बड़ी तथा दूर की वस्तुएं आकार में छोटी, धुंधली व अस्पष्ट दिखाई देती हैं। अगला प्रश्न छः नंबर, इसका सही उत्तर है ए। परिप्रेक्ष्य के दो भेद होते हैं, रेखीय और वातावरणीय। सातवां प्रश्न का सही उत्तर है बी। रेखीय परिप्रेक्ष्य के छह अंग हैं, चित्रतल, स्थिर बिंदु, दृष्टि बिंदु, दृष्टिपथ, क्षितिज रेखा तथा अदृश्य बिंदु। आठवें प्रश्न का सही उत्तर है सी। स्थिर बिंदु के ठीक सामने जिस पड़ी रेखा की कल्पना की जाती है उसे क्षैतिज रेखा कहते हैं। नौवें प्रश्न का सही उत्तर है डी। सहयोग का मुख्य उद्देश्य चित्र में आकर्षण के बिखराव को रोकना, अर्थात चित्र के सभी तत्वों को एक योजना में बांधना, फिर चाहे वो चित्र वास्तविक हो या कल्पना का पुट लिए हुए हो।
दसवें प्रश्न का सही उत्तर है ए। chitrakala के सिद्धांतों में सर्वाधिक महत्वपूर्ण सिद्धांत संतुलन का सिद्धांत है। भार के अनुचित रूप से केंद्रीकृत होने तथा इस प्रकार के चित्र को असंतुलित होने से बचना ही इसका मुख्य उद्देश्य है। ग्यारहवें प्रश्न का सही उत्तर है डी। चित्रों में प्रभाविता के निम्नलिखित तीन उद्देश्य हैं। पहला, एक रास्ता समाप्त करना। दूसरा, विषय अभिव्यक्ति हेतु आकृतियों को सहायता प्रदान करना। और तीसरा, सामंजस्य का भाव उत्पन्न करना। बारहवें प्रश्न का सही ऑप्शन है सी। चित्रों में प्रभाविता का मुख्य कार्य संयोजित सभी आकारों को इस प्रकार से संबंधित करना जो एक दूसरे को विरोध व सहयोग दोनों प्रदान करती हैं। तेरहवें प्रश्न का सही ऑप्शन है डी। परिप्रेक्ष्य सिद्धांत में प्रकाश तथा रंग, दूरी व नैकट्य तथा विलीयमान बिंदु व क्षैतिज रेखा का महत्व है। चौदहवें प्रश्न का सही ऑप्शन है डी। संयोजन में रेखा, रंग, आकृति आदि सभी सम्मिलित किए जाते हैं। किसी भी चित्र के लिए अच्छा संयोजन सबसे महत्वपूर्ण घटक है। और पंद्रहवें प्रश्न का सही ऑप्शन है सी। चित्र संयोजन के छह सिद्धांत माने गए हैं: सहयोग, सामंजस्य, संतुलन, प्रभाविता, लय और परिप्रेक्ष्य। tgt का जो सिलेबस है आयोग ने दिया है, उसमें chitrakala के जो सिद्धांत उन्होंने लिख के दिया है उसमें सहयोग, सामंजस्य, संतुलन, प्रभाविता, लय, अनुपात और परिप्रेक्ष्य का उल्लेख किया है। अगर प्रश्न आता है तो फिर हमें यही छह सिद्धांतों का उल्लेख करना होगा। तो फिर आज बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में और जानेंगे किसी नए टॉपिक के बारे में। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।